हेलो दोस्तों, बात आज कोलेस्ट्रॉल की हो रही है और कोलेस्ट्रॉल आपको मालूम है वैसे ही बेचारा बड़ा बदनाम हुआ है, लेकिन हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि कोलेस्ट्रॉल जो है वो हमारे बॉडी के लिए कितना इम्पोर्टेंट है। बहुत से ऐसे काम हैं जो हमारी बॉडी में करता है, अगर कोलेस्ट्रॉल की मौजूदगी में होते हैं। बहुत से हार्मोन्स जो हमारी बॉडी में बनते हैं वो भी कोलेस्ट्रॉल की प्रेजेंस में होते हैं। लेकिन अगर उसका लेवल ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर प्रॉब्लम health के हो सकते हैं। अब ये तो मुझे याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है कि दो तरह के जो हैं वो जो ये कोलेस्ट्रॉल होता है, एक एलडीएल होता है जो कि अनहेल्थी कहलाता है और जिसकी प्रेजेंस में अगर मतलब इसके अगर बिल्टअप हो जाए तो उससे फैटी डिपॉजिट पैदा होते हैं आपकी आर्टरीज़ में, जिनको प्लाक कहा जाता है, जो कि आपके लिए हार्मफुल है। और दूसरा जो है जो अच्छा वाला है वो है एचडीएल, healthy वाला, और वो जो है ट्रांसपोर्ट करता है जो एक्सेस ज़रूरत से ज़्यादा जो कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी आर्टरीज़ में है उसको वो लिवर तक पहुंचाता है ताकि उसके बाद वो वहाँ से बॉडी से निकाला जा सके। तो कुछ ऐसे फूड्स हैं जो कहा जाता है कि ये naturally they are they reduce the cholesterol level. So I am sharing with you some of the foods the experts believe कि अगर आप उनको खाएं तो ये आपके लिए बहुत अच्छे हैं आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल रखने में। तो the first thing is load up on oily fish. जी हाँ, ऑयली फ़िश के बारे में तो हम अक्सर बात करते हैं, बहुत सी बहुत से उसके बेनिफिट्स हैं। उसमें चूँकि जो omega three fatty fatty acids होते हैं वो आपके ट्राइग्लिसराइड्स को जो आपके बॉडी स्ट्रीम में हैं उनको कम करते हैं। अब ट्राइग्लिसराइड्स क्या हैं? ये फैटी लिपिड्स हैं जो कि आपके हार्ट डिजीज़ को, हार्ट डिजीज़ के रिस्क को ज़्यादा कर सकते हैं। तो ऑयली फ़िश जो है वो इस ट्राइग्लिसराइड्स के लेवल को रिड्यूस करने में मदद देती है और इस तरह आपका जो प्लाक का डेवलपमेंट है वो स्लो डाउन हो सकता है। अब दूसरी जो चीज़ है वो है sunflower seeds. It's a great snack which is loaded with vitamin E, selenium भी है उसमें, एसेंशियल फैटी एसिड्स भी हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है और इसके अंदर वो जो है वो high levels of plant sterol. अब ये जो हैं वो आपके ये जो स्टेरोल हैं ये आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मदद देते हैं और इस तरह आपके हार्ट डिजीज़ के रिस्क को कम कर दिया जाता है। तो तीसरी जो चीज़ है वो गो नट्स फॉर नट्स। अब नट्स जो हैं they are good snack for good, they are good for snacking. ये आपके I mean they contain a range of health benefits. ये आपके जो है सैचुरेटेड फैट्स जो है उसको कम करने में मदद देते हैं और इस तरह ब्लड लिपिड लेवल्स जो हैं वो आपके लोअर हो सकते हैं। तो मगर अगर आप जो है वो डाइट पर हैं या आप अपने वेट को कंट्रोल रखना चाहते हैं तो डोंट गो ओवरबोर्ड, ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा मत खा लें क्योंकि ये बड़े मोरिश होते हैं। आप जब शुरू हो जाते हैं तो आपको आपके हाथ को रुकना मुश्किल हो जाता है। तो एक मुट्ठी के बराबर जो है मिक्स अगर आप लेते हैं ये सारे नट्स तो दैट्स वेरी गुड। अब अगला जो फूड है वो है grapefruit. Grapefruit a great food. वैसे तो सारे सिट्रस फ्रूट्स जो हैं जैसे कि मौसमी है या किन्नू है, ऑरेंजेस हैं, दे आर बेनिफिशियल, लेकिन ख़ास तौर पे कहा जाता है कि ग्रेप फ्रूट जो है is very very good when it comes to heart I mean cholesterol level controlling. तो ये क्योंकि इसके अंदर ना एक सॉल्युबल फाइबर है जो कि आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को लो कर सकता है। ग्रेप फ्रूट जूस अगर आप कहते हैं कि अगर आप लें रोज़ तो 15% जो है वो एलडीएल लेवल जो है कोलेस्ट्रॉल का वो कम हो सकता है। इसी तरह एक अगली जो चीज़ है वो है चूज़ ओट्स। अब ओट्स जो हैं मैं आपको ये कहूँगी कि वो they are loaded with these soluble fibre. अब फाइबर जो है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि हम अक्सर हम में से ज़्यादातर लोग जो हैं वो कम कम खाते हैं, जितना हमें ज़रूरत है उससे कम खाते हैं। अब जो सॉल्युबल फाइबर है वो specially it is beneficial as it dissolves in your gut to form a thick paste. एक पेस्ट बनाती है और वो जो है वो पेस्ट जो है वो कोलेस्ट्रॉल को जो है एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल को उसको बाइंड करके उसको आपकी बॉडी से बाहर निकाल सकती है। उसको मतलब ये वो फिर बॉडी में आपके एब्जॉर्ब नहीं होता क्योंकि वो पेस्ट जो की सूरत में वो निकल जाता है। तो मैंने जैसे आपसे कहा कि ओट्स जो हैं वो काफ़ी रिच हैं in a form of soluble fibre. और अगला जो है वो है add garlic in your diet. Garlic जो है वैसे तो आपको पता है कि ये आपके खानों को बहुत ही मज़ेदार बना देता है, लेकिन it's a powerful antioxidant which includes allicin एक है एंटीऑक्सीडेंट जो कि बहुत ही आपके लिए अच्छा है। अगर आप कोलेस्ट्रॉल प्रोडक्शन को रिड्यूस रखना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। गार्लिक जो है वो हमेशा कहा जाता है कि ये अगर आपको कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करना है तो गार्लिक को आप यूज़ कीजिए अपने डाइट में रेगुलरली। और बल्कि कई कहते हैं कि कच्चा खाने से भी और रोस्ट करने से भी वो बहुत अच्छा हो जाता है। वो कहा जाता है कि अगर आप दो महीने तक जो है गार्लिक रेगुलरली यूज़ करें, यानी कि रोस्टेड जो है या ये कि कच्चा या जो है कैप्सूल की सूरत में, तो टेन परसेंट जो है वो कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका कम हो सकता है।
अगली चीज़ है tomatoes, they are tremendous food. Tomatoes जो हैं they are rich in powerful plant pigment जिसे कहते हैं लाइकोपीन। अब लाइकोपीन जो है वो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मदद देता है। और कहने की बात यह है कि कुकिंग टमाटोज़ जो हैं वो लाइकोपीन जो है उनसे रिलीज़ पाँच गुना ज़्यादा होता है। तो इसलिए जो टमाटोज़ अगर आप कुकिंग कुक्ड टमाटोज़ आप खाते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। और इससे लाइकोपीन से भी अगर आप लाइकोपीन कहते हैं 25 मिलीग्राम अगर आप हर रोज़ लें कुछ अरसे के लिए तो आपके कोलेस्ट्रॉल का लेवल 10 परसेंट कम हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, इसके अलावा एक और चीज़ है जो है आर्टिचोक। आर्टिचोक जो है वो हमारी कम्युनिटी में ज़्यादा यूज़ तो नहीं होता, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है और उसके अंदर I mean it's rich in dietary fibre. और इसके अलावा इट कंटेन्स अ कंपाउंड जो कि आपकी बॉडी में बाइल जूस यानी कि बाइल फ्लूइड जो है, जो कि आपके फैट अब्जॉर्प्शन के लिए बहुत ज़रूरी है, वो उसको प्रमोट, उसकी प्रोडक्शन को प्रमोट करता है। तो ये सारे जो मैंने आपको बताए हैं कुछ ऐसे फूड्स हैं। Having said that, many other fruits foods and vegetables वो आपको खाने चाहिए, वैरायटी लेनी चाहिए, लेकिन try to include most of the foods that I shared with you to keep a control on your cholesterol, specially the bad one. Thank you.